हेलो एवरीवन, आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है स्टडी पॉइंट यूट्यूब चैनल पर। I welcome you all to study point. और आज के इस पर्टिकुलर वीडियो सेशन में हम लोग डिस्कस करेंगे झारखंड राज्य से संबंधित कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। पहला क्वेश्चन है, बेतला नेशनल पार्क किस लिए प्रसिद्ध है? तो बेतला नेशनल पार्क प्रसिद्ध है किस लिए? ये प्रसिद्ध है बाघ के लिए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम लोग आते हैं। क्वेश्चन है, भूमिज विद्रोह का मुख्य कारण क्या था? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा कंपनी द्वारा जमींदारों पर अत्यधिक राजस्व थोपना। ठीक है, देखिए इससे पहले झारखंड राज्य से संबंधित इंपॉर्टेंट जीके के वीडियोस का प्लेलिस्ट भी बना हुआ है, तो आप उन वीडियोस को ज़रूर देखिएगा। और साइंस के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और मॉक टेस्ट का भी वीडियो चैनल पर ऑलरेडी अपलोडेड है, तो आप लोग चाहें तो उन वीडियो को भी देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजमहल फॉसिल अभ्यारण्य कहाँ पर है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आएगा ऑप्शन नंबर बी, साहिबगंज में। कहाँ पे? साहिबगंज में। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा यहाँ पे हमारा सही आंसर। क्वेश्चन है, मृदा शोध एवं अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? रांची, हजारीबाग, बोकारो या धनबाद? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर हो जाएगा मृदा शोध एवं अनुसंधान संस्थान स्थित है हजारीबाग में। ठीक है, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में कई बार पूछा भी गया है। प्रश्न है, जनजातीय देवता औतंगा का संबंध किससे है? मुंडा से, शिकार या इनमें से कोई नहीं? तो हमारा सही आंसर हो जाएगा शिकार। ठीक है, ऑप्शन बी हो जाएगा यहाँ पे हमारा सही आंसर। झारखंड के प्रथम लोकायुक्त कौन थे? तो झारखंड के प्रथम लोकायुक्त थे लक्ष्मण उरांव। ठीक है, क्वेश्चन आपके सामने दिया हुआ है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक कथन गलत है, ये आपको बताना है। तो जो पहला कथन दिया हुआ है, महाभारत काल में झारखंड वृहद वंशी जरासंघ के अधिकार क्षेत्र में था, तो देखिए ये कथन बिल्कुल सही दिया हुआ है। दूसरा है, नंद वंश के समय झारखंड मगध साम्राज्य का अंग था, ये भी सही दिया हुआ है। तीसरा दिया हुआ है, ऐतरेय ब्राह्मण में झारखंड का पुंडरीक कहा गया है, ये गलत है। ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा हमारा सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पलामू रियासत की राजधानी पलामूगढ़ किस नदी के तट पर स्थित है? औरंगा, पुनासी, कोयल कारो या यमुना? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर हो जाएगा औरंगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए है हमारा यहाँ पे सही आंसर। निम्नलिखित में से कौन सा इसमें सुमेलित नहीं है? ठीक है, तो यहाँ पे पहला जो दिया हुआ है ये दिया हुआ है झारखंड का ग्रामीण क्षेत्रफल सतहत्तर हज़ार नौ सौ बाईस। ठीक है, ये सही दिया हुआ है। दूसरा दिया हुआ है कि झारखंड का शहरी क्षेत्रफल उन्नीस सौ बाईस, देखिए ये जो हमारा गलत है। ठीक है, आपको पहला अच्छे से याद कर लेना, इसके साथ साथ आपको तीसरा और चौथा भी याद कर लेना, एग्जाम में पूछा जा सकता है। झारखंड का न्यूनतम लिंगानुपात वाला जिला कौन सा है? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर हो जाएगा धनबाद। ठीक है, ऑप्शन बी है हमारा यहाँ पे सही आंसर।
2001 से 2011 के दशक में जनसंख्या वृद्धि दर कितना था? ठीक है, तो यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा बाईस दशमलव तीन चार प्रतिशत। ऑप्शन नंबर ए है यहाँ पे हमारा सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? तो यहाँ पे पहला दिया हुआ है, पहला ही कथन गलत है। देखिए, राज्य का अधिकतम तापमान 50 डिग्री सेल्सियस है, यही हमारा कथन गलत है। बाकी दूसरा, तीसरा, चौथा, दूसरा और तीसरा आपको याद कर लेना है, ये इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जा सकता है कि राज्य का न्यूनतम तापमान 10 डिग्री सेल्सियस है और राज्य में औसत वर्षा 110 से 140 सेंटीमीटर होती है। ठीक है, तो बी सी कथन आपको बहुत अच्छे से याद कर लेना है। देखिए, अगर आपको लगे कि वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है, क्वेश्चन आपके लिए हेल्पफुल है एग्जाम के लिए, तो वीडियो को आप लोग लाइक ज़रूर करिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? ठीक है, कौन सा कथन गलत है यह बताना। देखिए, पहला कथन जो दिया हुआ है कि प्रथम विधानसभा अध्यक्ष इंदर सिंह नामधारी थे, आपको पता है ये कथन सही है। प्रथम मुख्य सचिव श्री वी एस दुबे थे, ये भी कथन हमारा सही है। तीसरा दिया हुआ है, राज्य का प्रथम गैर आदिवासी मुख्यमंत्री रघुवर दास हैं, ये भी सही है। तो यहाँ पे जो चौथा ऑप्शन है वो सही है, क्योंकि इसमें कोई भी कथन गलत नहीं है। ठीक है, आपको पहला, दूसरा, तीसरा, ये तीनों स्टेटमेंट बहुत अच्छे से याद कर लेना है। फिर से क्वेश्चन है आपके पास, ये बताना है कि कौन सा कथन गलत है। ठीक है, तो इसमें पहला दिया हुआ है, राज्य में जन्म दर प्रति हज़ार थर्टी फाइव पॉइंट सेवन है, बिल्कुल सही है। राज्य में शिशु मृत्यु दर प्रति हज़ार बयानबे है, ये भी सही है। तीसरा दिया हुआ है, राष्ट्रीय राजमार्गों की कुल लंबाई एक हज़ार आठ सौ उनसठ किलोमीटर है, one thousand eight hundred and fifty nine kilometre है, ये भी सही है। तो चौथा हो जाएगा हमारा सही आंसर, क्योंकि इसमें एक भी कथन ऐसा गलत नहीं है। साथ ही साथ आपको ये तीनों कथन अच्छे से याद कर लेने हैं, अलग से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। नेक्स्ट है, सर्वाधिक जनसंख्या में दूसरे स्थान पर आने वाला जिला कौन सा है? रांची, धनबाद, गिरिडीह या बोकारो? तो यहाँ पे हमारा जो सही आंसर हो जाएगा वो है धनबाद। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी है हमारा यहाँ पे सही आंसर। सबसे कम जनसंख्या वाले जिलों में दूसरे स्थान पर कौन सा जिला है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और यहाँ पे हमारा सही आंसर हो जाएगा खूंटी। तो ऑप्शन नंबर बी है हमारा सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे कम क्षेत्रफल वाले तीसरे स्थान पर आने वाला जिला कौन सा है? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर हो जाएगा कोडरमा। ठीक है, कोडरमा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा हमारा सही आंसर। सिक्सटीन क्वेश्चन और सेवनटीन क्वेश्चन अच्छे से याद कर लेना है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वाधिक लिंगानुपात वाले जिले कौन से हैं? पश्चिमी सिंहभूम, सिमडेगा, गोड्डा या गढ़वा? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा पश्चिमी सिंहभूम। और ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा भी गया हुआ है। साक्षरता में सबसे नीचे से दूसरे स्थान पर आने वाला जिला कौन सा है? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी साहिबगंज। ठीक है, साहिबगंज।
निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन गलत है? ठीक है, कौन सा कथन गलत है ये आपको बताना है। देखिए, नागवंश राज्य का संस्थापक फनी मुकुट राय था, बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है कि चेर वंश का संस्थापक भगवत राय था, ये भी सही है। जो तीसरा दिया है कि रामगढ़ राज का संस्थापक दलेल सिंह था, देखिए ये हमारा कथन गलत है। देखिए इसका आंसर आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा। इस क्वेश्चन को मैंने आपसे पिछले के वीडियो में डिस्कस किया है, ठीक है। इसका क्वेश्चन आप लोग कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। तो यहाँ पे हमारे तीसरे हो जाएगा वो सही सही आंसर हो जाएगा, क्योंकि ये कथन हमारा गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन है आपके सामने, बिरसा मुंडा के संबंध में कौन सा कथन गलत है? इंपॉर्टेंट है ये। तो पहला दिया हुआ है कि बिरसा मुंडा का जन्म उली उलीहातू गांव में हुआ था, बिल्कुल सही है, ठीक है। दूसरा दिया हुआ है कि पहला तो सही है, दूसरा दिया बिरसा मुंडा को तीन जनवरी उन्नीस सौ नब्बे उन्नीस सौ को गिरफ्तार किया गया था, देखिए ये कथन हमारा गलत है, ठीक है। तीसरा दिया हुआ है बिरसा मुंडा आदिवासियों से सिमबोंगा का पूजा करने के लिए कहा करते थे, ठीक है, तो ये भी हमारा सही है, ठीक है। तो आपको याद कर लेना, यहाँ पे जो बी वाला है ये गलत है, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा हमारा यहाँ पे सही आंसर। इसमें बताना आपको कौन सा कथन हमारा गलत है। पहला दिया हुआ है नीलांबर पीताम्बर अट्ठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में भाग लिए थे, सही है। दूसरा दिया हुआ है नीलांबर पीताम्बर की गिरफ्तारी डॉल्टन के द्वारा की गई थी, बिल्कुल सही है। नीलांबर पीताम्बर को 1859 में फांसी दी गई थी, तो ये भी हमारा सही है। तो इनमें से कोई भी कथन गलत नहीं है, आपको ये तीनों याद कर लेना है, ठीक है, नीलांबर और पीताम्बर से संबंधित। बताना आपको कौन सा कथन यहाँ पे हमारा गलत है। पहला दिया हुआ है सिद्धू कानू का जन्म संथाल परिवार में हुआ था, बिल्कुल सही। सिद्धू कानू का जन्म बगंडिया गांव में हुआ था, ये भी हमारा सही है। तीसरा दिया हुआ है हूल दिवस तीस जुलाई को मनाया जाता है, तो ये हमारा गलत है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा हमारा सही आंसर। लॉन्स नायक अल्बर्ट एक्का कब शहीद हुए थे? उन्नीस सौ सत्तर, उन्नीस सौ इकहत्तर, बहत्तर या सिक्सटी नाइन में? तो ये शहीद हुए थे नाइनटीन सेवेंटी वन में। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा यहाँ पे हमारा सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन हमारा गलत है? पहला दिया हुआ है कि तमाड़ विद्रोह का नायक विष्णु मानकी थे, सही है। घटवाल विद्रोह के नेतृत्वकर्ता मुकुंद सिंह थे, बिल्कुल सही है। खरवार आंदोलन 1874 में हुआ था, यह भी हमारा सही है। तो इनमें से कोई भी कथन हमारा गलत नहीं है, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा हमारा सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हूल झारखंड पार्टी की स्थापना कब की गई थी? तो ये की गई थी 1968 में, ठीक है। झारखंड पार्टी का कांग्रेस में विलय कब हुआ था? तो झारखंड पार्टी का कांग्रेस में विलय हुआ था उन्नीस में, ठीक है। बिरसा सेवा दल का गठन कब किया गया था? तो ये किया गया था 1965 में। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा यहाँ पे हमारा सही आंसर।
आपको बताना है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन यहाँ पे हमारा गलत है। पहला दिया हुआ है क्रिश्चियन स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना उन्नीस सौ बारह में हुई थी, सही है। नेक्स्ट है उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी में छोटा नागपुर उन्नति समाज की स्थापना हुई थी, ये भी सही है। तीसरा दिया हुआ किसान सभा की स्थापना उन्नीस सौ बत्तीस में की गई थी, ये कथन हमारा गलत है। तो ऑप्शन सी हो जाएगा हमारा सही answer. Next question, Jharkhand people's party का गठन कब किया गया था? उन्नीस सौ नब्बे, बयानवे, इक्यानवे या अट्ठानवे? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर रहेगा उन्नीस सौ इक्यानवे में झारखंड पीपल्स पार्टी का गठन किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको बताना है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन हमारा यहाँ पे गलत है। पहला दिया हुआ है दशम गुरु शिबू सोरेन को कहा जाता है, ये हमारा सही है। दूसरा है गोल्डन गर्ल्स के नाम से दीपिका कुमारी जानी जाती है, बिल्कुल सही है। ददई दुबे के नाम से चंद्रशेखर दुबे को जाना जाता है, ये भी सही है। तो यहाँ पे हमारा सभी सही है, तो ऑप्शन डी हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर, क्योंकि इनमें से कोई भी कथन हमारा गलत नहीं है। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, आपको बताना है कौन सा कथन यहाँ पे हमारा गलत है, ठीक है। तो पहला तो दिया हुआ है यहाँ पे, एक सेकेंड, हाँ पहला दिया हुआ है पतरातू ताप विद्युत संयंत्र की स्थापना उन्नीस सौ उन्नीस सौ बावन में हुई थी, बिल्कुल सही है। बोकारो ताप विद्युत संयंत्र की स्थापना उन्नीस सौ पचपन में की गई थी, ये भी हमारा सही है। पंचायत जल विद्युत परियोजना 1959 में की गई थी, ये भी हमारा सही है। तिलैया जल विद्युत केंद्र 1930 में स्थापित किया गया था, ये कथन जो दिया हुआ हमारा ये गलत है, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा हमारा सही आंसर। आपको ए बी सी अच्छे से याद कर लेना है। फिर से आपको बताना है कौन सा कथन यहाँ पे हमारा गलत है। पहला दिया हुआ है कि स्वर्ण रेखा परियोजना तीन राज्यों की संयुक्त परियोजना है, बिल्कुल सही। इसके अंतर्गत 120 मेगावाट लगभग विद्युत का उत्पादन किया जाता है, बिल्कुल सही है। इस परियोजना के अंतर्गत तीन बांध हैं, ये हमारा कथन जो है सही नहीं है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा हमारा सही आंसर। नेक्स्ट है मयूराक्षी नदी का उद्गम स्थल कहाँ है? रांची, हजारीबाग, देवघर या लातेहार। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछा गया है। तो मयूराक्षी नदी का उद्गम स्थल कहाँ है आपको बताना है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी देवघर, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा हमारा सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है उत्तरी कोयल किसकी सहायक नदी है? तो उत्तरी कोयल सहायक नदी है किसकी? ये है सोन की सहायक नदी, ठीक है। उत्तरी कोयल किसकी सहायक नदी है? सोन की सहायक नदी है। रजरप्पा जलप्रपात कहाँ पर स्थित है? तो रजरप्पा जलप्रपात स्थित है, आपके सामने चार ऑप्शन है, हजारीबाग, रामगढ़, रांची या बोकारो। तो यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी रामगढ़, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा यहाँ पे हमारा।